Hello and welcome guys, a very very warm welcome everyone. आप सबका तहे दिल से स्वागत है हमारे आज के daily current affairs एक्सप्लेन में। आप देख रहे हैं Explained By kush और आप बज रहे हैं सुबह के छः। इनफैक्ट रिकॉर्ड वीडियो है तो सुबह छः से लेकर आप इसे कभी भी जो है वो देख सकते हैं। आज की तीन बड़ी खबरें। पहली बड़ी खबर है नोबेल प्राइज़ दिए जा रहे हैं। मैंने कल बताया था आपको मेडिसिन का या फिजियोलॉजी का नोबेल प्राइज़ दिया गया था और अब कल के दिन दिया गया है फिजिक्स का नोबेल प्राइज़ और आज के दिन यानी चार अक्टूबर को केमिस्ट्री का नोबेल प्राइज़ भी दे दिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों बिहार में कास्ट बेस्ड सर्वे जो ओबीसीज को लेकर जो सर्वे हुआ था या फिर जो कास्ट बेस्ड सर्वे वो हुआ था, उसके एक दिन बाद असम ने भी अनाउंस किया है कि असम के अंदर जो वहाँ के इंडिजिनस, वहाँ के जो उस प्रदेश के अंतर्गत जो मुस्लिम समुदाय हैं उनका एक सर्वे वो बहुत जल्द करने वाला है। साथ ही साथ 50 लाख से अधिक स्ट्रीट वेंडर्स को फ़ायदा पहुंचा है और वो अब पीएम स्वनिधि स्कीम के अंदर लोन ले सकते हैं आसान किस्तों पे, आसान रेट ऑफ इंटरेस्ट पे। उसका अपडेट भी यहाँ पर दोस्तों दिया गया है। जहाँ तक बात करें एशियन गेम्स की तो हमने बेहतरीन काम किया है। हमने बहुत सारे कल गोल्ड जीते हैं, चाहे वो पाँच हज़ार मीटर में हो, चाहे वो आपका जैवलिन थ्रो विमेंस में हो, ऐसे कई इवेंट्स में हमने गोल्ड मेडल जो है वो जीते हैं। इनफैक्ट आज के दिन भी जब ये वीडियो आप देख रहे होगे तो सुबह छः बजे शुरू होता है, तो हम उम्मीद करते हैं कि आर्चरी हो गया या बॉक्सिंग हो गया, उसमें within the next three to four hours हमें वहाँ पर भी गोल्ड मेडल मिलने वाले हैं। दोस्तों स्टेटमेंट टाइप क्वेश्चन अभी हो नहीं पा रहे हैं, थोड़ी सी तबीयत मेरी ख़राब चल रही है, लेकिन मैं आपसे वादा करता हूँ within the next couple of days हम उसको फिर से रिड्यूस कर देंगे ताकि आपका रिवीजन भी होता रहे। उसके लिए माफ़ी मांगना चाहता हूँ, लेकिन उसको मैं ऐड कर दूंगा आने वाले दिनों के अंदर, ठीक है। चलिए आते हैं हमारे आज के पहले होमवर्क पे। कौन सा वो संगठन है जिसने रिड्यूस किया है geo coding functionality to identify and locate businesses across the country? Answer है उसका जीएसटी नेटवर्क। इसने रिड्यूस किया जियो कोडिंग जो कि बिजनेस को लोकेट करेगा देश के अंदर उनके कोड के जरिए। कौन से एयरलाइन को इंडियन गवर्नमेंट ने, ने, ने नोट दिया है कि वो अपना अंतर्राष्ट्रीय फ्लाइट सितंबर शुरू कर सकता है? आंसर है उसका अक्सा। वैसे अक्सा एयर अभी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम में है, कई सारे जो उसके उसके जो कैप्टन्स हैं, जो उसके आपके पायलट्स हैं, उन्होंने रिज़ाइन कर दिया है। इंटरनेशनल लॉयर्स कॉन्फ्रेंस कहाँ पर हुई थी? ये दिल्ली में आपके दोस्तों हुई थी और बार काउंसिल ऑफ इंडिया उसने इस, इस कॉन्फ्रेंस को कराया था। आ, कौन से कंट्री का स्पेस एजेंसी ने लॉन्च किया है ओसिरिस रेक्स स्पेसक्राफ्ट, जो कि आपका गया था बेन्यू एस्टेरॉइड पर, वहां से उसने रॉक और सैंपल लेकर वापस लौटा है। आंसर है उसका नासा। भारतीय नेवी ने कोलैबोरेट किया है, एमओयू साइन किया है इनमें से किसके साथ for defence technology collaboration? Answer है उसका the Indian Institute of Sciences Bengaluru, जो अभी हाल ही में जो टाइम्स की हाई एजुकेशन रैंकिंग थी उसमें इंडिया का सबसे बेहतरीन इंस्टीट्यूशन है, जिसकी रैंक आपकी 251 और 300 के बीच है, और वो टाइम्स के इस रैंकिंग में इंडिया का बेस्ट इंस्टीट्यूशन के तौर पर सामने आया है।
नरेंद्र मोदी जी भारत के दौरे पे हैं, अलग अलग राज्य जा रहे हैं। मैंने कल बताया था आपको, आज वो गए हैं तेलंगाना और तेलंगाना में उन्होंने कई प्रोजेक्ट्स और कई इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को ले डाउन किया है। इसमें एक बड़ा प्रोजेक्ट है आपका जो कि हुआ है आपका 800 मेगावाट का, और ये फेज़ वन है of the Telangana super thermal power plant जिसे एनटीपीसी आपका बना रहा है। और ये लॉन्च किया उन्होंने निज़ामाबाद इन तेलंगाना में। इसके अलावा 20 क्रिटिकल केयर ब्लॉक्स बनाए जा रहे हैं अंडर दी प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर मिशन, ताकि उन एरियाज में क्रिटिकल केयर को लेकर जो एक इमरजेंसी केयर को लेकर वहां पर सुविधाएं को हम इंप्लीमेंट कर सकें। इसके अलावा दोस्तों एक नई रेलवे लाइन बनी है आपकी, जो बनी है आपकी मनोहराबाद और सिद्दीपेट के बीच, और इसके अलावा इलेक्ट्रिफिकेशन हुआ है आपका between Dharmabad, Manoharabad and and Mahbubnagar in Kurnool. Again जो लोग प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर एपीएससी या टीपीएससी, वही लोग इसको, इस पर्टिकुलर चीज़ को देखें, इसको पढ़ सकते हैं, लेकिन इसको वही लोग देखें जो स्टेट स्पेसिफिक एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, फिर चलते हैं छत्तीसगढ़। मोदी जी ने वहां पर भी कई प्रोजेक्ट्स को ले डाउन किया है। उनमें दोस्तों जो एक प्रोजेक्ट सबसे इंपॉर्टेंट है, अच्छा ओवरऑल जो वर्थ है प्रोजेक्ट्स का वो है 27,000 करोड़ का। इसमें 23,800 करोड़ का एक प्रोजेक्ट है जो कि एक स्टील प्लांट है जिसे नगरनार में बनाया जा रहा है और इसका कॉस्ट इतना रखा गया है। इसके अलावा वहां पर एक रेलवे स्टेशन है, जगदालपुर रेलवे स्टेशन, जहां पर अनाउंस भी किया गया उसको, उसी रेलवे स्टेशन को रीडेवलप किया जाएगा under the Amrit Bharat station scheme. इस स्कीम पर हम आएंगे। इसी मौके पर मोदी जी ने यह भी बयान दिया कि इनके अलावा, इस स्टेशन के अलावा हम थर्टी, तीस और ऐसे स्टेशन हैं जिनको हम जो है रीडेवलप करेंगे अंडर द वेरी सेम योजना। जाहिर सी बात है, दो बार मैंने मेंशन किया योजना के बारे में, तो योजना पर सवाल भी हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आता है। तो आइए जानते हैं ये योजना है क्या। अमृत भारत स्टेशन योजना है जिसका मेन मकसद है, इसका मेन इंटेंशन है कि आने वाले सालों में देश के 1309 ऐसे स्टेशन हैं उन्हें रीडेवलप करें, उन्हें बेटर करें। ये स्कीम आपकी फरवरी 2023 में लॉन्च की गई थी बजट के अंदर। इसके अंदर जो स्टेशन रीडेवलप किए जाएंगे वो उनके कल्चर, उनके हिस्ट्री, उनके आर्किटेक्चर के हिसाब से होंगे। फॉर एग्जांपल अगर आप जयपुर में रहते हैं तो जयपुर का जो रेलवे स्टेशन बनेगा उसमें आपको दिखेगा झांकी हवा महल का, सिटी पैलेस का, समझ रहे हैं। वैसे अगर लखनऊ में है आपको तो आपको दिखेगा इमामबाड़ा, बड़ा इमामबाड़ा, रेसिडेंसी, जनेश्वर मिश्र पार्क। अगेन वो उस पर्टिकुलर कल्चर को डिपिक्ट किया जाएगा, ये फोकस रहेगा उसके आर्किटेक्चर को चेंज करने में। इसके अलावा जो ये आपका स्कीम है उसके अंतर्गत जो मिनिमम एसेंशियल अम्यूनिटीज हैं, toilet, clean toilets, AC, AC, AC या वेंटिलेटेड रूम्स होने चाहिए, क्लीननेस होनी चाहिए वहाँ पर, सीनियर सिटीजन्स के लिए और जो विकलांग है उनके लिए चेयर का उनके लिए होनी चाहिए, आपके अलग अलग सुविधाएं होनी चाहिए। तो कई सारे जो बेसिक कम्युनिटीज़ हैं पहले उनको करेंगे। इसके अलावा हर एक स्टेशन पर एक बनेगा रूफ प्लाजा, जहां पर अलग अलग, जैसे कि आप जब एयरपोर्ट जाते हैं तो आपको अलग अलग शॉप्स मिलते हैं। जनरली सी बात है, आप और मैं नहीं खरीदते, बड़े जो लोग बहुत अमीर है वो खरीदते हैं, लेकिन है ना वहाँ पर वैसे यहाँ बनेगा, खाने पीने का भी बनेगा और साथ ही साथ सिटी सेंटर बनेंगे, जो कि एक तरह से सेमी या, या स्मॉल मॉल की तरह आपका दोस्तों काम करेगा। इसके अलावा एक और कंसेप्ट है जो कि पिछले कुछ सालों में लॉन्च हुआ है, वन स्टेशन वन प्रोडक्ट। हर एक स्टेशन पे जो उस एरिया का, उस सिटी का जो एक यूएसपी है, जो उस सिटी का एक प्रोडक्ट है जो कि काफ़ी पॉपुलर है, फॉर एग्जांपल लखनऊ का चिकनकारी काफ़ी पॉपुलर है, तो उसको हम एक तरह से विजिबल करेंगे स्टेशन पर और अलग-अलग शॉप्स बनाएंगे जहां पर चिकनकारी को हम सेल, चिकन कपड़ों को हम सेल करेंगे। ठीक है, अगर लखनऊ की बात करें, वैसे ही हर एक सिटी का जो वहाँ का यूएसपी है उसको वहाँ पर सेल किया जाएगा under the one station one product, जो कि जो कि आपका one district one product concept, जो कि यूपी कंसेप्ट है, यूपी में लॉन्च हुआ था, उस कंसेप्ट पे इस कंसेप्ट को लाया गया है। तो ये है आपकी अमृत भारत स्टेशन स्कीम या प्रोजेक्ट। फिर दोस्तों एक खबर खबर है जो लगातार चलती जा रही है और ये एक डेवलपिंग खबर है, अर्मेनिया और अजरबैजान। मैंने आपको बताया था कि एक रीजन है आपका नगोर्नो कराबाख, है ना, उस रीजन में जो वहाँ के लोग रहते हैं, करीब डेढ़ लाख के ऊपर लोग रहते हैं, वो अर्मेनियंस थे। लेकिन अभी कुछ समय पहले अजरबैजान ने वहाँ पर अटैक किया था और डेढ़ लाख में से करीब सेवेंटी थाउजेंड जो लोग हैं वो आपके वहाँ से चले गए हैं। वो अब जो अर्मेनियन का बॉर्डर है, अर्मेनिया के अंदर जो है वहाँ पर चले गए। इनफैक्ट रशिया ने भी अजरबैजान को सपोर्ट किया है। वैसे भी अकॉर्डिंग टू नेशनल लॉ उस एरिया को अजरबैजान अपना मानता है। वो एरिया इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि उस एरिया से जो एनर्जी, जो कि आपका एक जो एक ट्रेड है उस एरिया से होकर गुजरता है और जो सिर्फ कंट्रोल करेगा वो उस रीजन में जो एनर्जी ट्रेड है उसमें वो ज़्यादा बेहतर करेगा। तो उसको लेकर ये पूरा मसला चल रहा है। अर्मेनिया ने अब एज अ काउंटर रशिया को काउंटर करने के लिए जो उसका एक समय एक पार्ट था, बिकॉज चाहे अर्मेनिया हो चाहे अजरबैजान हो इवन रशिया हो, ये सारे के सारे सोवियत यूनियन के पार्ट थे। तो अब उसने जो उसका पुराना दोस्त था, कभी एक, एक उसका एक पार्टनर था रशिया, उसके खिलाफ जाते हुए उसने जो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट है उसमें मेंबरशिप लेने की बात की है, जो एक रोम स्टैचू होता है। Rome statute basically is the declaration कि हम आना चाहते हैं, we want to be a part of the ICC, तो उसका वो पार्ट अब आपका बनना चाहता है। अब आपका सवाल आएगा कि सर अगर वो पार्ट बन भी जाता है तो इससे रशिया के खिलाफ वो कैसे गया? खिलाफ ऐसे गया क्योंकि आईसीसी ने ही कुछ समय पहले कहा था कि आईसीसी के जो मेंबर कंट्रीज हैं अगर वहां पर रशियन प्रेसिडेंट जाते हैं तो उन्हें वहीं पर गिरफ्तार कर लिया जाए। ये भी एक शायद रीज़न है कि इंडिया नहीं आए थे व्लादिमीर पुतिन, उनको डर हो सकता है, मैं एज इन दीवारों के भी कान होते हैं भाई, मैं ये नहीं कह रहा, हो सकता है वो इस वजह से ना आए हों क्योंकि वो नहीं चाहते हैं एक मैसेज देना, पर हाँ ऐसा भी है कि कई देशों में बिकॉज वो आईसीसी के मेंबर्स हैं, वहाँ पर उन्हें गिरफ्तार करने के ऑर्डर्स भी आईसीसी ने यहाँ पे प्रोवाइड किए। तो इसीलिए अर्मेनिया का जुड़ना आईसीसी में आपका दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, एक, एक डाइवर्जेंस है फ्रॉम द ओल्ड अलाई जो कि रशिया और अर्मेनिया आपके थे। तो स्क्रीन पे भी आप देख सकते हैं, अर्मेनियन पार्लियामेंट ने वोट किया है to join the national criminal court और इससे उसके रिश्ते और खराब होंगे रशिया के साथ। आईसीसी ने कुछ समय पहले अरेस्ट वारंट जारी किया था against Vladimir Putin over the Russia Ukraine war, और आईसीसी मेंबर्स को कहा था कि अगर आपके देश में वो पैर रखते हैं तो आप उनको गिरफ्तार आपका करना अधिकार है। इसको आईसीसी ने यहाँ पर पेश किया था। आ, मैं ये कई बार ये माइंड में दिखा चुका हूँ आपको, आ, लेकिन फिर बताता हूँ आपको। नागोर्नो काराबाख जो है वो एक माउंटेनियस, एक हेविली फॉरेस्टेड एरिया है जो कि अर्मेनिया अजरबैजान के अंदर पड़ता है। यहाँ पर वैसे तो अर्मेनियन रहते हैं लेकिन कंट्रोल यहाँ पर अजरबैजान का है। ये एरिया करीब 30 एकड़ का है और सॉरी ये एरिया करीब जो है वो 16 किलोमीटर का एक ऐसा एरिया है जिसको लेकर डिस्प्यूट हमेशा रहता है, और वो ऐसा 16 किलोमीटर एरिया है जिस जहाँ पर ट्रेड का रूट आप गुजरता है उस रीजन से, उसको लेकर अर्मेनिया अजरबैजान में इशू आपका दोस्तों बना रहता है। जैसे मैंने पहले बताया उस रीजन का नाम है आपका द कोकेसस। ये जो रीजन है जो कि ब्लैक सी और कैस्पियन सी के बीच है, जो कि टर्की और यूरोप कनेक्ट करता है, इसमें इस रीजन का बहुत बड़ा स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस आपका हो जाता है। जैसे मैंने पहले बताया 16 किलोमीटर ऐसा बॉर्डर का रीजन है जो इसमें जो इससे कोइंसाइड करता है, इसीलिए ये पूरा इशू आपका दोस्तों बना रहता है। 1921 में अजरबैजान और अर्मेनिया बने थे सोवियत रिपब्लिक, और तब से ही लेकर अब तक रशिया जो है और दुनिया के कई देश जो हैं वो इस रीजन को अजरबैजान का हिस्सा मानते हैं, ना कि अर्मेनिया का। तो उसको लेकर पूरा जो इशू है वो आपका दोस्तों लगातार चलता जा रहा है। समझ में आया सबको? ये मैं तीसरी बार बता रहा हूं, ये माइंड मैप जो लोग पहली बार देख रहे हैं बेटा, हर एक बड़ी खबर पे हम लेकर आते हैं माइंड मैप जहां पर आसान चीजों में छह पॉइंट्स में आपको पूरा डिटेल जो है वो आपको मिल जाता है। आगे बढ़ते हैं। चौदह अक्टूबर है, आ, हम बाबा साहब अंबेडकर को याद करेंगे उस दिन। उसी दिन दुनिया का सबसे बड़ा अंबेडकर जी का स्टैचू, अंबेडकर बाबा का स्टैचू जो है वो इंडिया के बाहर सबसे बड़ा स्टैचू है वो लगाया जाएगा, और वो नॉर्थ अमेरिका पे इंडियन गवर्नमेंट के सहयोग से आपका जो है वो इसे सेटअप किया जाएगा। ये 19 फुट का स्टैचू, उसका नाम है स्टैचू ऑफ इक्वालिटी, और इसे बनाया है राम सुतार ने। राम सुतार वही हैं जिन्होंने जो सरदार पटेल स्टैचू था आपका केवड़िया में गुजरात में उसे बनाया था, वो इसको बना रहे हैं। और अगर आप नहीं जानते, अगर आप आज पैदा हुए हैं तो अंबेडकर साहब भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन के जनक थे, भारत के पहले लॉ मिनिस्टर थे और बहुत ही बड़े भारतीय थे, और एक भारत रत्न अवार्डी भी आपके दोस्तों ये जो हैं वो आपके थे। तो बेसिकली वहाँ पर एक एकोकीक सिटी है मैरीलैंड में, वहाँ पर तेरह एकड़ के एरिया में इसे जो है वो आपका सेटअप किया जाएगा।
यूएस और फिलीपींस जो है उन्होंने एनुअल ड्रिल शुरू किए हैं in the disputed South China Sea region. अब आप समझना ध्यान से, चाइना का दुश्मन फिलीपींस, चाइना का दुश्मन यूएस, तो जो चाइना का दुश्मन वो यूएस का दोस्त, और यूएस चाहे वो ताइवान हो चाहे वो अलग-अलग कंट्रीज हो जो चाइना के दुश्मन है या उनके साथ इशू है, उनके साथ वो अपनी दोस्ती बनाए रखता है। तो एक ड्रिल आपकी हुई है यूएस और फिलीपींस की, और उस ड्रिल का नाम है आपका सॉरी समा समा। क्या नाम है उसका? समा समा उस पर्टिकुलर ड्रिल का नाम है जो कि यूएस और फिलीपींस के बीच आपके दोस्तों जो है उस रीजन में हो रही है। अब वो रीजन कौन सा है? बेसिकली वो ये रीजन है आपका, ये। चलिए let's come back, let's come back guys. तो हम बात कर रहे थे कि ये जो रीजन है जहां पर ये एक्सरसाइज आपका हो रहा है वो बेसिकली आपका ये रीजन है जो कि आपके सामने स्क्रीन पर है, स्कारबरो शोल। इस रीजन में बेसिकली जो है ये आपका वो एक्सरसाइज हो रहा है। बेसिकली हुआ क्या था, कुछ दिनों की पहले की बात है कि स्कारबरो सो शोल में कुछ बैरियर्स लगा दिए थे चाइनीज नेवी ने, और फिर जो फिलीपींस की जो नेवी है उसने उन बैरियर्स को हटा दिया था। तो एक तरह से कोल्ड वॉर टाइप का है, एक तरह से आ, मतलब तुम लगाओ हम गिराएंगे, हम लगाएं तुम गिराओगे, ऐसा कुछ चल रहा है, और वो आपका इस रीजन में जो है बेसिकली चल रहा है। आ, हास्यास्पद बात या फिर मजे वाली बात यह है कि ये जो पूरा साउथ चाइना सी है ना, चाइना कहता है कि 90% हमारा है, 90% जो है वो हमारा है। तो जो बाकी जो लोग हैं वो तो मतलब ऑब्वियसली बात है वो भी कुछ कहेंगे। तो ये पूरा जो साउथ चाइना डिस्प्यूट है इनके बीच चलता रहता है, बड़ा डिस्प्यूट है। लेकिन मुद्दे की बात अभी यही है कि फिलीपींस और चाइना के बीच जो डिस्प्यूट है वो स्कारबरो शोल को लेकर है, और इसी को लेकर ये पूरा इशू चलता रहता है, और इसी के लिए फिलीपींस के साथ यूएस ने अभी एक ड्रिल किया, उसका नाम है समा समा। फिर दोस्तों एक स्पीशीज डेम्स फ्लाई करके एक स्पीशीज है, उसकी नई स्पीशीज जो है उसे फाउंड किया गया है, और कहाँ पाया गया? वहीं पर जहाँ पर मैक्सिमम चीज़ें पाई जाती हैं। अगर हम बात करते हैं तो वो है वेस्टर्न घाट्स में, और उसका नाम रखा गया है on a climate impact on insects, जिसे कहा जाता है आर्मागेडन, इंसेक्ट आर्मागेडन, मतलब जब इंसेक्ट्स की संख्या भारी कमी हो जाए उसे कहा जाता है इंसेक्ट्स आर्मागेडन। तो उस नाम से इस डेम्स फ्लाई का नाम जो है वो रखा गया है। इसका नाम है दोस्तों आपका आर्मागेडन रिटेल, ये इसका नाम है, और ये नाम इसे रखा गया ताकि दुनिया अटेंशन दे इस चीज़ को कि जो खतरा है रैम्पेंट हैबिटेट लॉस का और क्लाइमेट चेंज का, खास तौर पे आपका इन इंसेक्ट्स पे। डिस्कवरी आपकी हुई है south western Ghats of Kerala में, और इसे रिकॉर्ड रजिस्टर किया है, किया है पुणे के जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के सेंटर ने, उसने उसने इसको रिकॉर्ड अभी हाल ही में आपका दोस्तों किया है। एक्सपर्ट जो हैं वो यूज़ करें न्यू स्पीशीज़ को विथ इट्स ओमिनस मॉनिकर, इसलिए ताकि एक कॉल फॉर एक्शन ले सकें दुनिया के लिए कि भाई अब भी जाग जाओ, क्लाइमेट चेंज और जो उसका कैटेस्ट्रोफी है उसका कितना बुरा असर पड़ेगा ना सिर्फ हम पर बल्कि हमारे इंसेक्ट्स, हमारे अलग अलग स्पीशीज़ पर, उसको लेकर ये नाम रखा है, उसका नाम है आर्मागेडन रिटेल। मेरे को गट फीलिंग है और कुछ ना आए ना आए, आज इस साल के पेपर्स में ये सवाल आपका आएगा कि what is the name of the new species of damselfly, तो उसका आंसर रहेगा आर्मागेडन रीट। मुझे लगता है ऐसा कि ये बहुत ही जेन्युइन और बहुत ही एक उबिक्विटस, मतलब एक यूनिवर्सल टाइप का एक हेडलाइन है और इसके सवाल कई एग्जाम्स में आपके आ सकते हैं। अगर हम बात करें ZSI का, तो ZSI बहुत ही पुरानी संस्था है। उसका देखिए आप 1916 का ये एक इमेज भी आया है। ZSI जो है वो फॉर्म हुआ था फर्स्ट जुलाई 1916 को, कोलकाता में हेडक्वार्टर्स हैं और डायरेक्टर हैं इसकी मिस धृति बनर्जी। फिर दोस्तों इंडिया और बांग्लादेश ने अपनी जो एक्सरसाइज है, जो उसकी एक द्विपक्षीय बायलैटरल मिलिट्री एक्सरसाइज है संप्रीति, उसका जो इलेवेंथ एडिशन है उसको जो है अभी हाल ही में आपका जो है वो स्टार्ट किया है। इस एक्सरसाइज में बांग्लादेश की तरफ से fifty second and twenty seven Bangladesh infantry brigade आई है और इंडिया की तरफ से राजपुताना रेजिमेंट जो है उसको इसमें पार्टिसिपेट किया गया है। ये अभी आपका हो रहा है और ये इंडिया में आपका हो रहा है उमरोई मेघालय में, वहां पर एक्सरसाइज जो है आपकी हो रही है। इससे पहले की बात करें तो कुछ और बड़ी पॉपुलर एक्सरसाइज हुई है पिछले कुछ महीनों में। उसमें आपका पहला है एयर एक्सरसाइज ब्राइट स्टार, जो कि India, Egypt, USA, Saudi Arabia, Greece, Qatar participate करें और भी देश पार्टिसिपेट कर रहे हैं, और एक कायरो में हुआ था। फिर इंडिया और यूएई ने किया है एक्सरसाइज दुबई में जायद तलवार, जो कि इसी साल की गई थी। मेरे हिसाब से दो पिछले कुछ महीनों की बड़ी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है इंडिया के कंटेक्स्ट में, तो उसको भी आपको यहाँ पर याद रखना है। इंडियन एयरफोर्स जो है इस साल के एंड में अस्त्र एम के वन मिसाइल्स को अपने एयरफोर्स में, अपने कंटिंजेंट में ऐड करेगा। इंडियन एयरफोर्स ने कहा है कि दो कॉन्ट्रैक्ट उसने with Bharat Dynamics Limited of indigenous Astra beyond visual range missile जो है, जो एयर टू एयर मारक करती है, उसको परचेज करने की बात की है। बेसिकली इसको डेवलप कर रहा है आपका डीआरडीओ और बीडीएल, और ये beyond visual range air to air missile जिसको इंडियन आर्मी इस साल अपने कंटिंजेंट में, अपने बटा अपने जो रेजिमेंट में जो है, अपने जो उसका एक, एक उसका आर्टिलरी है या जो उसका जो उसका मिसाइल आर्सेनल है उसमें ऐड करेगा। मई 2022 में पिछले साल डिफेंस मिनिस्ट्री ने साइन किया था contract with Bharat Dynamics Limited और उनके साथ मिलकर जो अस्त्र एम के वन मिसाइल है उसके सप्लाई की बात की गई थी और इसका जो बजट बनाया गया था वो था आपका 2971 करोड़ का। अब एक सवाल आता है कि सर अस्त्र एम के वन है क्या? देखिए अस्त्र एम के वन एक beyond visual range air to air missile है। रेंज जो ए, आ, जो जो एम के वन की है वो आपकी 110 किलोमीटर है। जो इसका सेकंड वर्जन आएगा उसका रेंज आपका 150 किलोमीटर है और थर्ड रेंज आपका 200 के ऊपर किलोमीटर का आपका होगा। इसे डिजाइन डेवलप किया है डीआरडीओ ने और भारत डायनामिक्स लिमिटेड ने। अब एक सवाल आपका आएगा sir what is the meaning of beyond visual range? BVR का मतलब होता है ऐसी कोई मिसाइल जो कि एंगेज कर सके टारगेट को जिसका रेंज या तो 20 नॉटिकल माइल से ज्यादा होता है या 37 किलोमीटर ज्यादा होता है, मतलब हमारी रेंज से बाहर अगर वो रेंज 37 किलोमीटर ज्यादा का टारगेट है उसको अटैक करना हो, या अगर हम सी की बात करें तो 20 नॉटिकल माइल से अधिक आगे का टारगेट हो उसको ये मिसाइल जो है वो आपका एक तरह से उस पर अटैक कर सकती है। मिसाइल जो है it travels four times four times speed of sound, और ये इसका मैक्सिमम जो ऑल्टीट्यूड है, मैक्सिमम जो हाइट है वो आपको 20 किलोमीटर का है। ये मिसाइल को इंटीग्रेट किया गया है विद सुखोई 30 एमकेआई, लेकिन आगे चलकर एलसीए तेजस और अदर और अदर एयरक्राफ्ट्स के साथ भी, अदर जेट्स के साथ भी इसको इंटीग्रेट कर दिया जाएगा। तो अस्त्र एम के वन मिसाइल जो है, जो कि एक beyond visual range air to air missile है, उसको इस साल के एंड में इंडियन एयरफोर्स अपने पास परचेज कर लेगा। फिर दोस्तों भारत के अंदर एक इंडेक्स आता है जो कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर और सर्विस सेक्टर में जो एनवायरनमेंट है, जो वहाँ पर एक इन्वेस्टमेंट्स है या जो वहाँ पर एक सेंटिमेंट है, जो एक भावना है कि भाई बेहतर है खराब है, उसको दर्शाता है। उसका नाम है परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स, जिसे हर फ्रीक्वेंट इंटरवल पर स्टैंडर्ड एंड पुअर, जो कि एक क्रेडिट रेटिंग एजेंसी यूएस की, वो इसको एंडोर्स करती है और इंडिया के लिए इसे दोस्तों जो है आपका पेश किया जाता है। तो स्टैंडर्ड एंड पुअर का जो global India manufacturing purchasing managers index है वो ईज किया है from 58.6 points to 57.5 points in the month of August. ठीक है, हाँ, तो ये ईज आउट किया है। अगर देखो आप बात समझना, वैसे तो कमी आई है, कितनी कमी आई है? करीब 0.5, 0.6, 0.1.1 की कमी आई है कम से कम, लेकिन 50 के ऊपर है। अगर इस इंडेक्स में जो सर्वे है इसमें अगर 50 के ऊपर स्कोर आता है तो इकोनॉमी ग्रो करती है, और अगर इसमें स्कोर आपका 50 नीचे आता है तो जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, सर्विस सेक्टर जो इकोनॉमी है वो आपकी कंट्रैक्ट कर रही है और हमें सोचने की बात है। तो स्कोर अगर 50 के ऊपर है तो अच्छी बात है, खराब बात वो बिल्कुल आपकी नहीं है। अब अगर हम बात करें इस इंडेक्स का, तो ये बेसिकली एक सर्वे बेस्ड मेजर है जिसमें इस सर्वे में कई लोगों से पूछते हैं कि भाई आपका क्या परसेप्शन, आपका क्या मानना है बिजनेस को लेकर, और अगर आप कंपेयर करो इस महीने कैसा, पिछले महीने कैसा, उसको कंपेयर करो, उस बेसिस पे सर्वे होता है। बेसिकली सर्वे का पर्पस ये होता है कि इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना कि अभी बिजनेस कंडीशंस कैसी हैं और फ्यूचर में कैसी हो सकती हैं, जिस बेसिस पर जो मार्केट के लोग के अंदर जो इंडिविजुअल्स हैं, कंपनीज हैं या जो इन्वेस्टर्स हैं, वो अपना डिसीजन ले सकें। बेसिकली मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के लिए अलग कैलकुलेट होता है और सर्विस सेक्टर के अलग कैलकुलेट होता है, बाद में उसको मर्ज करके हम इस स्कोर पर पहुंचते हैं। जैसे मैंने पहले बताया, अगर आपका स्कोर 50 से ऊपर होता है तो बेटर है, उससे कम होता है तो इकोनॉमिकली बेटर नहीं है। इस इंडेक्स को कंपाइल करता है आईएचएस मार्केट, और वो करीब दुनिया की 40 इकोनॉमीज में ऐसा इंडेक्स जो है वो हर फ्रीक्वेंट इंटरवल पर पब्लिश करता है। पीएमआई एक बहुत ही ज्यादा फॉलो करने वाला इंडिकेटर है इकोनॉमिक हेल्थ को लेकर, और अगर ये पॉजिटिव होता है तो ये तो अगर ये 50 के ऊपर होता है तो किसी भी इकोनॉमी के लिए ये एक पॉजिटिव साइन के तौर पे काम करता है। तो एसएनपी का जो पीएमआई है वो 54, 57.5 है from 58.6 in the month of August.
फिर दोस्तों वर्ल्ड बैंक ने कहा है कि जो करंट फाइनेंशियल ईयर है उसमें इंडिया ग्रो करेगा at a rate of 6.3%। मतलब उसका मानना है कि जो भारत का ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, जो भारत का जीडीपी परसेंटेज है, जो भारत की इंटरनल ग्रोथ है, वो रहेगी आपकी 6.3% पर। उसने पहले कहा था 6.6% पर। यहां पर एक और बात गौर फरमाने वाली है कि 2022-23 में उसने कहा था कि इंडिया ग्रो किया है 7.2% पर, जो कि दुनिया की सबसे जल्दी ग्रो करने वाली फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमीज में से एक है। लेकिन इस बार उसने कहा है कि करंट फाइनेंशियल ईयर में because of the global challenges growth होगी, लेकिन पहले 6.6% था, but due to the challenges अब 6.3% पर इंडिया जो है वो इस फाइनेंशियल ईयर में आपका ग्रो करेगा। जैसे मैंने बताया आपको वीडियो के स्टार्टिंग में, बिहार में ओबीसी या कास्ट या socio economic caste based survey आपका आया है, जिसमें कई सारी फाइंडिंग्स आई हैं। मेरा पर्सनल मानना है, अगर हम पॉलिटिक्स की बात करें, मेरी जानकारी लिमिटेड, लेकिन as a voter, as a as someone जो कि थोड़ा स्टडी करता है current affairs को और इन सारे मुद्दों को, तो जाहिर सी बात है वो एक गेम चेंजर साबित होगा, नंबर वन। नंबर टू, अगर बिहार ने किया है, आगे चलकर उड़ीसा भी करने वाला है, और उसको देखते हुए ही असम के अंदर भी खास तौर पे जो असम के अंदर का, जो असम में रहने वाला मुस्लिम समुदाय है, उसको लेकर एक socio economic caste based survey को असम सरकार आपका करने वाली है। देखिए, असम ने कुछ महीने पहले कुछ समुदाय हैं इस्लाम समाज के, मुस्लिम समाज के, जिसको उसने इंडिजिनस स्टेटस दिया है। मतलब उसने कहा है कि ये इस प्रदेश से ही ताल्लुक, ये प्रदेश, इनका जो इतिहास है वो प्रदेश से से लोकेटेड है, प्रदेश में ही इनका जो एक नेटिव प्लेस है वो है। और उन समुदाय का नाम है गोरिया, मोरिया, देशी, सैयद और जोल्हा। तो असम गवर्नमेंट ने कहा है कि इनके इकोनॉमिक असेसमेंट करने के लिए कि इनकी आर्थिक स्थिति कैसी है, उसके लिए वो ये सर्वे आपका जो है वो करवाने वाले हैं, जो कि उनके एकेडमिक, उनके सोसाइटी के बेसिस पर, उनके पॉलिटिकल बेसिस पर, उनकी आर्थिक उत्थान, इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट के बारे में, उन सब के बारे में इन पांच समुदाय, जो पांच मुस्लिम समुदाय हैं, इनकी स्टडी करेगा। अगर हम असम के डेमोग्राफिक्स की बात करें तो 2011 के सेंसस में आ, ऐसा देखा गया था कि वहां पर जो इस्लाम रीजन, इस्लाम रिलीजन है, जो मुस्लिम समुदाय है, वो सेक, वो second largest and fastest growing religion है असम के अंदर। और असम इंडिया की अगर बात करें तो जम्मू कश्मीर के बाद जो दूसरी सबसे अधिक पॉपुलेशन है मुस्लिम्स की, वो आपकी असम के अंदर है। इनफैक्ट ये जो 2011 सेंसस भी कहता है और जो इन्होंने सर्वे कराया था उसमें भी ऐसा ही देखा गया है। तो जाहिर सी बात है उनका जो सोशो इकोनॉमिक स्टेटस है उसको देखने के लिए अलग से सर्वे हमें कराना पड़ेगा। तो उसको लेकर असम के जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने ये बयान आपका जारी किया है।
फिर दोस्तों चेन्नई का जो doctor MGR Chennai central railway station है उसे इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल ने प्लैटिनम सर्टिफिकेशन दिया है, क्योंकि उसने जो नेट जीरो कार्बन एमिशन है, नेट जीरो एनर्जी बिल्डिंग है, उसकी ओर कदम बढ़ाया है, इसीलिए उसे प्लैटिनम सर्टिफिकेट दिया है। और ये एक इंडिकेटर है कि स्टेशन ने कार्बन एमिशंस को रोकने में भरपूर कोशिश आपकी यहाँ पर दोस्तों की है। अगर हम आईजीबीसी की बात करें तो ये पार्ट है कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री का और इसे 2001 में फॉर्म किया गया था ताकि ग्रीन एनर्जी या ग्रीन बिल्डिंग्स को हम प्रमोट कर सकें और देश के अंदर जो अलग-अलग संस्थान है, पब्लिक प्लेसेस है, वो ग्रीनरी की ओर, इको फ्रेंडलीनेस की ओर और कार्बन एमिशंस को कम करने की ओर मेन फोकस करें। उसको लेकर सीआईआई ने इसे 2001 में आपका बनाया था। एमओयूज कोई है नहीं। अब आते हैं इंपॉर्टेंट डेज पे। दोस्तों आज का जो दिन है वो हम ऑब्जर्व कर रहे हैं वर्ल्ड एनिमल वेलफेयर डे। इसका थीम है बिग और small we love them all, मतलब चाहे कुत्ता हो या बिल्ली सबको हम पसंद करते हैं और ये आज का थीम इसे दोस्तों जो है वो रखा गया है। जब मेरे पास डॉग नहीं था तो मुझे बहुत ही अजीब लगता था, बहुत ही वियर्ड लगता था कि लोग कितना प्यार कर सकते हैं किसी जानवर से, किसी पेट से, लेकिन जब ऐसा है तो मैं इस बात को आपको बहुत ही भरोसे के साथ कह सकता हूँ कि आप बदल जाते हो, आपका नज़रिया बदल जाता है, खास तौर पे एनिमल्स को लेकर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं दोस्तों एशियन गेम्स में। एशियन गेम्स में इंडिया ने बेहतरीन परफॉर्मेंस कंटिन्यू रखा है। आ, कल कल क्या परसों हमें गोल्ड मेडल नहीं मिला था, जाहिर सी बात है, लेकिन हमें कई सारे ब्रॉन्ज मेडल मिले थे। लेकिन कल के दिन तो इंडिया ने गोल्ड भी जीते हैं भरपूर मात्रा में और इंडिया का जो टोटल स्टैंडिंग है वो फोर्थ पे है with 15 gold medals, 26 silver, 28 bronze and 69 overall medals India ने जीते हैं। वैसे चाइना नंबर वन पे है विथ ओवरऑल 207 मेडल्स और उसका सिर्फ गोल्ड की बात करें वो आपके पास 61 है, जापान के 33 हैं और रिपब्लिक ऑफ कोरिया के 32 हैं। हमें मुश्किल है कि हम थर्ड पहुंचेंगे, लेकिन हम फोर्थ रिटेन कर लेंगे, इसका मुझे पूरा भरोसा है। तो इसमें दोस्तों हम पहले बात करेंगे अनु रानी की। जनरली जब हम बात करते हैं जैवलिन थ्रो की तो हम बात करते हैं नीरज चोपड़ा की, लेकिन अनु रानी ने जैवलिन थ्रो में वुमेन्स कैटेगरी में जितवाया है हमें गोल्ड मेडल। उन्होंने अपना इस सीजन का बेस्ट थ्रो किया, that is that is six two point nine two metre. उसको थ्रो करने के बाद उन्होंने जीता है गोल्ड मेडल। श्रीलंका की दिलहानी लेकामगे को मिला है सेकंड, मिला है सिल्वर मेडल और चाइना की लियू हुई हुई जो है उनको मिला है, कभी भी नहीं हंसना चाहिए इस बात पे, लियू हुई हुई उनको मिला है bronze medal in the javelin throw category. फिर दोस्तों तेजस्विन शंकर, अच्छा ना तो ये गोल्ड मेडल विनर हैं और ना इन्होंने कोई वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ा है, लेकिन 1974 के बाद पहली बार इन्होंने इंडिया को जिताया है एक मेडल डिकैथलॉन में। डिकैथलॉन में 10 एथलेटिक इवेंट्स को आपको करना होता है, उसमें अलग-अलग इवेंट्स होते हैं एथलेटिक्स के, उनको करना होता है और उसको कंबाइंड स्कोर को फिर लेकर हम मानते हैं कि आपने कुछ, अ, ओवरऑल स्कोर को चेक करते हैं। तो setting up a national record of seven triple six points, Tejaswin Shankar has won a silver in the men's decathlon at Asian Games. Shankar fourth place finish किए थे 1500 मीटर में और इसके बाद वो बने पहले ऐसे इंसान जिन्होंने जीता है एक डेकाथलॉन में medal in the in the Asian Games since 1974। उन्हें सिल्वर मेडल मिला इस पर्टिकुलर कैटेगरी में। फिर दोस्तों पारुल चौधरी, आ, मैंने आपको बताया था कि 3000 मीटर का एक स्टीपल चेज होता है जहां पर ऑब्स्टेकल्स होते हैं, उन्हें क्रॉस करके आपको वो रेस पूरी करनी होती है। उसमें अविनाश साबले, उन्होंने जितवाया था हमें गोल्ड मेडल। उसी कैटेगरी में स्टीपल चेस में पारुल चौधरी को मिला था सिल्वर, जबकि वो गोल्ड मेडल की दावेदार थी। तो उन्होंने उसकी भरपाई करते हुए जो 5000 मीटर्स रेस है उसमें जीता है गोल्ड मेडल। मैं भाग्यशाली था, मैंने इस रेस को लाइव देखा जब आखिरी के 50 या 40 मीटर में उन्होंने चाइनीज जो चाइनीज जो एथलीट है उनको कैसे पछाड़ा और कैसे उन्होंने गोल्ड मेडल जीता। तो he has she has won the gold medal in the 5000 metre gold और ये तीसरा गोल्ड है एथलेटिक्स में। चौथा गोल्ड आपका है अनुरानी का और ये तीसरा गोल्ड जो उन्होंने जीता है आफ्टर तजिंदर सिंह तूर और मेंस 3000 मीटर स्टीपल चेज विनर अविनाश साहब। तीसरी ये थी, चौथी बनी है आपकी अनु रानी। फिर दोस्तों एक अनोखी चीज हुई है, इंडियन आर्चर्स ने गोल्ड कंफर्म किया है। उसका रीजन है क्योंकि उस फाइनल में गोल्ड और सिल्वर के लिए इंडियंस ही फाइट कर रहे हैं, ठीक है। Archers Ojas Praveen and Abhishek Verma have set up an all Indian final in the men's compound individual event. ये पहली बार होगा जब इंडिविजुअल गोल्ड मेडल इंडिया को मिलेगा since introduction of of archery in the Asian Games, जो कि इनमें से किसी एक को आज के दिन जो है वो मिल जाएगा। जो जीतेगा इनमें से उन्हें गोल्ड मेडल दोस्तों जो है वो मिलेगा। मेरा पर्सनल मानना है कि स्क्वाश में मुझे उम्मीद है गोल्ड मेडल की, नीरज चोपड़ा से उम्मीद है मुझे गोल्ड मेडल की, इंडियन क्रिकेट टीम से मुझे उम्मीद है गोल्ड मेडल की, कबड्डी में विमेंस मेंस टीम से उम्मीद है गोल्ड मेडल की। तो मुझे अभी उम्मीदें हैं, मुझे पीवी सिंधु से भी उम्मीद है कि वो हमें गोल्ड मेडल दिलवाएंगी इस बार के एशियन गेम्स में। तो अभी करीब 10 गोल्ड मेडल्स, 10 नहीं कहूंगा, ज़्यादा हो गया, 8 गोल्ड मेडल्स मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं एशियन गेम्स से। फिर दोस्तों इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, ये थोड़ी पुरानी खबर है, करीब 4 दिन पुरानी, लेकिन इंपॉर्टेंट है। अच्छा, इस खबर के दो दो एस्पेक्ट है। एक है बहुत डिटेल, आपको बहुत डिटेल में नहीं जाना है। आपको एक सवाल आएगा एग्जाम में कि इनमें से किस ऑर्गेनाइजेशन ने The first ever climate action awards को पेश किया है। तो आप कंफ्यूज होगे, आप बोलोगे हो सकता है United Nations framework for framework for framework for climate change हो सकता है, कन्वेंशन जो है क्लाइमेट चेंज का वो हो सकता है, या फिर लेट्स सपोज यूनेस्को ने किया हो, कोई भी कर सकता है, लेकिन आंसर वहां रहेगा आपका आईओसी। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने तीन अवार्ड्स आपके अनाउंस किए हैं, सस्टेनेबल ट्रैवल, इनोवेशन और एथलीट एडवोकेसी पे, और ये अवार्ड्स दिए जाएंगे एथलीट्स को, इंटरनेशनल फेडरेशंस को और नेशनल ओलंपिक कमिटीज को, उनको ये अवार्ड जो हैं वो आपके दिए जाएंगे। दे दिए, अनाउंस भी कर दिए गए, लेकिन मैंने जानबूझ उनको नाम नहीं लिखे हैं बिकॉज बहुत ज़्यादा हो जाता है और उतना डिटेल में आपका किसी एग्जाम में नहीं आता है। तो इन्होंने क्लाइमेट एक्शन अवार्ड्स को पेश किया है। अगर हम आईओसी की बात करें तो 23 जून 1894 को ये बना था। पियरे डे कुर्बटिन इसके फाउंडर थे, हेडक्वार्टर लुआसान स्विट्जरलैंड में है और करंट प्रेसिडेंट है इसके थॉमस बाक। फिर प्रोफेसर करांदिकार बने हैं secretary of the department of science technology और उन्होंने रिप्लेस किया है डॉक्टर राजेश गोखले को। करांदिकार साहब जो हैं वो डायरेक्टर रह चुके हैं आईआईटी कानपुर के और उन्होंने इंडिया में फ्रूगल 5G नेटवर्क को डेवलप किया था जिससे रूरल ब्रॉडबैंड अफोर्डेबल हो सके और टेलीकॉम पॉलिसी में भी उन्होंने कंट्रीब्यूट आपका किया था। तो श्री प्रोफेसर अभय करांदिकार बने हैं डिपार्टमेंट ऑफ साइंस टेक्नोलॉजी के नए सेक्रेटरी। फिर वाइस एडमिरल तरुण सोबती बने हैं the deputy chief of the Indian naval staff और ये कमीशन हुए थे इंडियन नेवी में जुलाई 188 में और इन्हें मिला है 2020 में विशेष सेवा मेडल, 2022 में अति विशेष सेवा मेडल और अब ये deputy chief of naval staff बने हैं भारतीय नेवी के। फिर दोस्तों नोबेल प्राइज बार दिया गया है फिजिक्स में तीन लोगों को। उनमें पहले हैं पियरे अगस्तोनी, दूसरे हैं फेरे क्रॉस, फेरेंक क्रॉस और तीसरे हैं आपके एन ला हुलिया और उन्हें दिया गया है for the study of electron dynamics. Basically उन्होंने कुछ लाइटनिंग बर्स्ट मॉलिक्यूल के अंडर डेवलप किए थे जिससे कि जो इलेक्ट्रॉन मूवमेंट है मॉलिक्यूल के अंदर उनकी हम स्टडी कर पाएं, उसके लिए इनको जो है ये अवार्ड दिया गया था। बेसिकली मॉलिक्यूल को हम जानते हैं उसके अंदर एटम सबसे स्मॉलेस्ट एलिमेंट में से एक है। अब वो इलेक्ट्रॉन के अंदर क्या-क्या मूवमेंट है उसको चेक करने के लिए या उस मॉलिक्यूल में क्या मूवमेंट को चेक करने के लिए उनको ये अवार्ड जो है वो आपका दिया गया था। बेसिकली उन्होंने ultra short burst of light develop किया था इलेक्ट्रॉनिक मूवमेंट को चेक करने के लिए और वो कैसे शिफ्ट होते हैं, उनकी एनर्जी लेवल कैसे शिफ्ट होते हैं, इस ultra short burst of light की वजह से उसको अब हम ट्रैक कर सकते हैं। इसीलिए इनको फिजिक्स के अंदर नोबेल प्राइज इन तीनों को दिया गया था। पियरे अगोस्टनी जो है वो फ्रांस से हैं, फ्रेंच, फ्रेंच हैं। फेरेंक क्रॉस जो हैं वो ऑस्ट्रियन हंगेरियन फिजिसिस्ट हैं और एन ह्यूलियर जो हैं वो भी अगेन आपके फ्रांस से हैं। 2022 का नोबेल प्राइज दिया गया था to Alain Aspect, John F Clauser and Anton Zeilinger, उनको 2022 में फिजिक्स का नोबेल प्राइज दिया गया था। और फिर दोस्तों prolific author, entrepreneur and social welfare philanthropist Sudha Murty जो कि नारायण मूर्ति जी की वाइफ भी हैं, उनको दिया गया है she has become the first woman जिनको दिया गया है the global Indian award. Interestingly award दिया गया है by the Canada Indian Foundation ने, और इसे इसे कनाडा के अंदर ही इस अवार्ड को दोस्तों जो है वो आपका दिया गया है। ट्वेंटी फोर्टीन में ये सेम अवार्ड मिला था इनके हस्बैंड को, और अब 2023 में ये अवार्ड इनको मिला है। इन्होंने इनफैक्ट अपने स्पीच में मजाक भी किया कि अब हम इकलौते पेयर है दुनिया के जिनको ये अवार्ड मिला है, एक को 2014 में और एक को 2023 में। इनका नाम है आपका सुधा मूर्ति। अगर आप नॉवेल्स पढ़ना चाहते हैं या फिर अगर आपको फिक्शन पसंद है, इंडियन फिक्शन पसंद है, तो ज़रूर इनकी नॉवेल्स पढ़िएगा। बहुत अच्छी, बहुत सुंदर नॉवेल्स ये लिखती हैं। उनका नाम है मिसेस सुधा मूर्ति। फिर दोस्तों एक योजना न्यूज़ में है, उस योजना का नाम है श्रेयस। ये एक फ्री कोचिंग प्रोवाइड करती है to S C S T students, जिसमें कई सब स्कीम्स हैं जिसमें अलग अलग कोचिंग प्रोवाइड की जाती है। तो श्रेयस इनिशिएटिव जो है उसे वो एक तरह से इंडिया का एफर्ट में एक बहुत बड़ा एक एग्जाम्पल है कि कैसे एस सी एस टी और ओ बी सीज को हम प्रोवाइड करते हैं फ्री कोचिंग ताकि उन्हें उच्चतम शिक्षा जो है वो मिल सके। श्रेयस का फुल फॉर्म है, माइंड मैप पे आते हैं, scholarship for higher education for young achievers scheme. Shreyas एक अम्ब्रेला स्कीम है ministry of social justice and empowerment का। इस स्कीम में चार स्कीम्स आती हैं। पहली स्कीम है आपकी free coaching for SCs and OBCs, जहां पर अगर किसी फैमिली की अगर वो एससी या ओबीसी कैटेगरी में है और उसकी फैमिली इनकम आठ लाख से कम है, उसे मिलेगा फ्री कोचिंग उसके बच्चों को। दूसरा है टॉप एजुकेशन फॉर एससीज, जहां पर ट्वेल्थ के बाद जो अलग अलग एग्जाम उनकी तैयारी के लिए, उसमें बच्चे को लाने पड़ेंगे सिक्सटी परसेंट से अधिक मार्क्स और उसकी उम्र थर्टी फाइव ईयर से कम होनी चाहिए। फिर है आपका SC students pursuing MPhil PhD degree, उनके लिए भी है और उनको हेल्प करते हैं यूजीसी नेट क्वालिफाई करने में, उनके लिए भी ये योजना आपकी बनाई गई है। तो श्रेयस स्कीम को लेकर अभी न्यूज में है। श्रेयस का फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, ये योजना क्या करती है और इसके चार सब स्कीम्स क्या हैं उनको भी एक बार आप पढ़ सकते हैं। फिर दोस्तों 50 लाख से अधिक स्ट्रीट वेंडर्स को रजिस्टर किया गया है, हेल्प किया गया है अंडर दी प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना, जो कि है आपका स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर स्वनिधि योजना, जो कि है आपका पीएम स्वनिधि। अगर इस योजना की बात करें तो ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, मतलब 100% फंडिंग सरकार करती है देश की और ये वर्क करती है under the ministry of housing urban affairs. इसमें चाहे वो उसके वर्किंग कैपिटल लोन हो, चाहे रेगुलर रिपेमेंट करना हो, फॉर एग्जांपल अगर रिपेमेंट करेगा तो फायदा होगा, और डिजिटल ट्रांजैक्शंस प्रमोट करने की आप ऑनलाइन जाकर या फिर ऑनलाइन आप एक्सेप्ट करो ऑर्डर्स या फिर क्यूआर कोड के जरिए पेमेंट एक्सेप्ट करो, उनको प्रमोट करता है। ठीक है, एक तरफ लोन देता है, एक तरफ उन्हें रेगुलर पेमेंट्स का इंकरेज करता है लोन रिपे करने के लिए, दूसरा वो डिजिटल पेमेंट्स की ओर बढ़ाता है ताकि आप क्यूआर कोड का यूज करके, पेटीएम का यूज करके या जो भी अलग अलग इंस्ट्रूमेंट का यूज करके आप ऑनलाइन पेमेंट एक्सेप्ट कर सकते हो। इसमें तीन तरह के लोन होते हैं। फर्स्ट लोन होता है दस हजार रुपए का, सेकेंड लोन बीस हजार रुपए का, थर्ड लोन आपका जो होता है वो होता है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का। लेकिन कंडीशन है कि अगर आपको थर्ड लोन चाहिए तो पहला मिलेगा आपको दस हजार का, उसको रीपे करो, फिर सेकेंड उसको रीपे करो, फिर जाकर आपको फिफ्टी थाउजेंड का लोन जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा।
इसमें सरकार सब्सिडी देती है सेवन परसेंट तक सब्सिडी सरकार इसमें प्रोवाइड करती है। सिडबी इसका टेक्नोलॉजी पार्टनर है और मार्च 2020 से पहले, चौबीस से पहले जो स्ट्रीट वेंडर्स थे उनके लिए योजना थी कि उनको ही इसमें ऐड किया जाएगा, लेकिन अब देश के अंदर हर स्ट्रीट वेंडर्स को इस योजना का फायदा जो है वो आपका दोस्तों मिलता है। तो इसका नाम है पीएम स्वनिधि। फिर दोस्तों एक रैंकिंग आई है, उस रैंकिंग को पेश किया है National Bureau of Economic Research ने और इसमें करीब 1200 शहरों को कवर किया गया है और एक सौ बावन कंट्रीज में कवर किया गया है और इसमें यह चेक किया गया है कहां पर सबसे स्लो ट्रैफिक है। उस कैटेगरी में भिवंडी, कोलकाता, आरा जो छोटे शहर हैं आपके, कोलकाता को हटा दे तो ये दुनिया के सबसे टॉप टेन सिटीज में से हैं जहां पर स्लोएस्ट ट्रैफिक है। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। इस रिपोर्ट का नाम है the fast, the slow and the congested urban transportation in rich and poor countries. Average travel speed of motor vehicles की बात करें तो उसमें सबसे हाईएस्ट है एवरेज ट्रैवल स्पीड में फ्लिंट यूएस में, स्लोएस्ट बांग्लादेश के कैपिटल ढाका में है और सबसे कंजेस्टेड जो ट्रैफिक है वो आपका बोगोटा कोलंबिया में पाया जाता है। दस में से नौ शहर जो हैं जो कि स्लोएस्ट कैटेगरी में आते हैं वो या तो बांग्लादेश में है, इंडिया में है या नाइजीरिया में है। भिवंडी की रैंक फिफ्थ है वर्ल्ड्स ट्वेंटी स्लोएस्ट सिटीज में, सेकंड उसके बाद सिक्स पे कोलकाता है, सेवन पे आरा है, टेंथ पे, इलेवेंथ पे आपका बिहार शरीफ है, थर्टीन पे मुंबई है, एटीन पे एजॉल है, नाइनटीन पे बेंगोल, बेंगलुरु है और ट्वेंटियथ पे आपका शिलोंग है in terms of slowest cities. Traffic congestion की बात करें तो ऑब्वियसली बात है एक ही सिटी इंडिया में टॉप पे रहेगी, वो सिटी है आपका बेंगलुरु जो कि ओवरऑल एट पे है, followed by Mumbai at thirteen and Delhi at the twentieth place. Congestion में बेंगलुरु का कोई भी टक्कर का नहीं है। uh, फिर दोस्तों अभी हाल ही में मोदी जी गए थे छत्तीसगढ़ और वहां पर एक बहुत ही गरिमामयी मंदिर है, बहुत ही रिस्पेक्टेड मंदिर है, उसका नाम है माँ दंतेश्वरी मंदिर। वहां पर वो गए थे और ये मंदिर जो है इनकी कुल देवी जो है, जिन्हें जो फैमिली गॉडेस कहते हैं इंग्लिश में, वो बस्तर स्टेट की कही जाती हैं। और ये टेम्पल अकॉर्डिंग टू लेजेंड कहा जाता है कि यहाँ पर जो दांत था, जो टूथ था सती जी का, वो यहाँ पर गिरा था जब शिव भगवान ले जा रहे थे सती जी को, जब पूरा जो एपिसोड हुआ, जब वो जब जब उनके अलग अलग पार्ट्स देश के अलग अलग या, या पृथ्वी के अलग अलग हिस्सों में गिरे थे, तो उससे यहाँ पर उनका जो टूथ है वो गिरा था और इसीलिए यहाँ पर एक शक्तिपीठ बना और इस मंदिर को नाम रखा गया माँ दंतेश्वरी मंदिर। दंतेश्वरी से आपको याद रहेगा कि वो जो टूथ है वो यहीं पर आपका गिरा था। अब आते हैं दोस्तों हमारे आज के होमवर्क पे। आ, कौन सा वो पहला क्रिकेट टीम है जिसने स्कोर किया 300 से अधिक रन टी ट्वेंटी में? शिन यान सिक्स जो एंटर किया है इंडियन ओशन में, एक रिसर्च वेसल है किस कंट्री का?
कौन से स्टेट ने डिवाइस किया है एक action plan to curb paddy straw burning? कौन सा स्टेट ने लॉन्च किया है डेडिकेटेड टूरिज्म पॉलिसी 2023 एंड वो एम करता है to attract 20,000 crore investment 5 years. Cipla launch किया है एक drone based delivery of its critical medicine for hospital in which state? इनके जवाब मेरे को आप कमेंट सेक्शन दीजिएगा। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो इसको स्कैन कर लीजिए, आपको मेरा व्हाट्सएप ग्रुप मिल जाएगा, वहां पर पीडीएफ भी आप मिल जाएगा, वहां पर हम current affairs अपडेट देते रहते हैं। बाकी अगर आपको सिर्फ पीडीएफ चाहिए तो इस ग्रुप पे जाके हमें ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपको मेरे साथ सोशल मीडिया पे जुड़ना है तो ये रहा हमारा इंस्टाग्राम आईडी, यहाँ पर आप मेरे साथ जुड़ भी सकते हैं। Thank you so much everyone for coming and bye bye guys, take care. मुलाकात करते हैं आपसे हम कल के दिन। Bye bye, thank you so much and take care guys, peace out.